असलाम लेकूम कैसे हैं आप सब भई आज का व्लॉग आपने गैस करना है कि मैं कहां पर आई हूँ यह और मैंने अभी तक दिस्क्लोज नहीं किया कि मैं किस चगह पर आई हूँ बस एक छोटी सी हिंड दे देती हूं कि यह एक हिस्टोरिकल प्लेस है इसको गैस करने के आज हम आए हैं काईद याजम हाउस मीजियम बड़े एरसे से पेंडिंग था और मैं जब भी गुजरती थी तुम्होशी थी कि मैंने इस पर एक व्लॉग बनाना है तो आज हम स्पेशली आए हैं टाइम निकालके इस मीजियम में और अभी हम अच्छा सा मज़ेदार सा ब पहला घर ये था जो नोने पर चेस किया था और वो यहां पर रहते थे जारत वाला घर जो है वो इस घर की शकल पर तामीर किया गया था और जब काईद याजम ने घर पर चेस किया था तो ज़्यादा वक्त यहां पर गुजारते थे लेकिन अमने जिमीगी का आखरी टाइ किसकी मालूमात में इदाफा हुआ है काईदयाजम हाउस की मेन एंट्रेंस आप बहुत नोस्टेल्जिक हो जाते हैं यह देखकर के यह घर कितना पुराना है काईदयाजम ने 1931 में किसी इंग्रेज से इसको पर्चेस किया था और अब इस घर को इसकी ओरिजिनल हालत में री स्टोर करके उसी तरह से चीजों को रेनोवेट किया गया है और बहुत खुबसुरित जगा है जैसे ही में इंटरिंस से आप अदर दाखिल होते हैं तो एक बाग आता है और उसके चारों तरफ डिफरेंट इमारते हैं जिसमें से कुछ आफिसेज बन चुके हैं म्यूजियम है लाइब्रेरी है और रिजिदेंशल एरिया है इसके सामने आपको जगह नजरा रियें जैसे ॆ गड़ जीके को तąd एक जू बहुत कर में इतना घृट्थ बजिदेंगा इसके साण में तो षुपसूरत और इतना सिंपल और इतना मिनिमालिस्ट किसम का किछन हने मैं इस्मिन Bye मैं तो बार बार इतनी नॉस्टेल्जिक हो रही थी पता नहीं आप लोग हो रहे हैं कैनी दू शेर यूर एक्सपीरियंस और दू शेर यूर थॉट्स इन यूर कमेंट्स और यह है काईदयाजम के घर में उनका ओफिस और साथ चोटा सा एक लाउंज एरिया है जिसमें डिफरंट फर्नीचर पड़ा हुआ है और इसको ऐसी ही रिस्टोर किया गया है एक चीज़ मैं बता दूँ का यहां पर फोटाग्रफी बिल्कुल भी अलाउट नहीं है ड्यू तो सम्सेंसिटिव सेक्यूरिटी इशू लेकिन मैंने छुपके सिर्फ आप सब के लिए थोड़े से क्लिप्स ज्यामो बनाए है मेरे एक्स्ट्रीम भिलते वे कैमरे से आप सब को अंदाजा हो रहा होगा कि मैं छुपके वीडियो पर ना रही थी लेकिन मिसे अच्छा लगता है कि जो जीज़ मैं खुद एक्सपीजिन्स करूं वो आप सब को भी दिखाऊंगा तो आप उन गारे हैं उन गाडियों के पास जो कायल याजम के उसे में रही थी वो सामने वहां पर उसको प्रिदर्व किया गया है यहाँ यहाँ पर तूरिस्ट अट्राक्शन के लिए और मेरे तो बच्चे बड़े एक्साइटीड हो थे इतने बड़े साइस की कार्ज देखके और थोड़ी थोड़ी में भी हो रही थी सकते बच्चे के लिए के हैं। सो बड़े थी तो तो पर आपद ढूत के लिए तो यह अग्याज में इसको प्रिष्ण आप देखर हैं। बड़ा फुर्स पांटिंटिंटी और मेरे पीछे में बिल्डिंग आपको नजर आरी है जो मैंने आपको अंदर से भी सारी की सारी विल्डिंग दिखाई है और कार्स की क्लेक्शन भी दिखाई है फॉर्निशर भी दिखाया आप सबने निजोई किया हुआ तो यह था आज का छोटा सा हिस्टोरिकल सा व्लॉग डू शेयर कॉमेंट्स मुझे बताईएगा आपको मेरे व्लॉग कैसा लगा और मेरी आवास जो है वह थुलसी बैठी हुए है बिकस मुझे फ्लू हुआ वे दौ मेयात रखेगा तब तक के लिए अपना खिया रखेगा आला हाफिज